नमस्कार दोस्तों, आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार एक बार फिर से आपके साथ। दोस्तों आज ITI सेकेंड ईयर की तीनों पारियों में जो क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में, electrician ट्रेड की बात कर रहा हूँ, उनके तीनों पारियों में हमारे पास लगभग 25 या 30 क्वेश्चन आए हैं। पूरे क्वेश्चन का एनालिसिस करेंगे। साथ ही दोस्तों अगर आपको उन पेपरों की पीडीएफ फाइल चाहिए तो अभी डिस्क्रिप्शन जाइए, वहाँ पर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करो, वहाँ पर हज़ारों बच्चे हैं जो रोज़ एग्जाम दे के आते हैं, फिर इस प्रकार हमें आपस में क्वेश्चन कन्फर्म करते हैं, ठीक है। इससे काफ़ी आपको एग्जाम में हेल्प मिलेगी। साथ ही दोस्तों अगर आपको टेलीग्राम ग्रुप डिस्क्रिप्शन दे रखा है, अगर वहाँ ज्वाइन नहीं रहा है तो आप ITI CBT exam के नाम से सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पर आपको नियमित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की हम पीडीएफ फाइल डाल, डाल रखी है, चाहे आप किसी भी ट्रेड से हो। साथ ही ITI CBT exam के जो पुराने पेपर है, ठीक है, उन पेपर भी हम वहाँ पर डाल रखे हैं, तो वहाँ से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। साथ ही दोस्तों अब ज़्यादा वक्त ख़राब ना करें, कहना का मतलब ये है कि अगर आप चैनल को पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब जरूर करना तथा बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे आपको अगली क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो मैं स्टार्ट करता हूँ, ज़्यादा वक्त ख़राब ना करूँ। तो आपका आज पहला क्वेश्चन ये पूछा गया था कि चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग करेंगे। तो दोस्तों उसकी दिशा ज्ञात करने के लिए हम फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम करेंगे। ये किसका पूछ रहा है आपको, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करने के लिए पूछता है, तो इसमें आएगा आपका फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, डी। अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, अगला क्वेश्चन था आपका, क्वेश्चन पूछा गया था कंपाउंड जनरेटर का नाम क्या है यदि शंट फील्ड आर्मेचर के साथ समांतर में जुड़ी है। तो दोस्तों अगर वो समांतर में जुड़ी है तो उसका नाम हो गया दोस्तों लघु शंट यौगिक, यानी आपका शॉर्ट शंट कंपाउंड मोटर। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, डी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्वेश्चन आपका यह आया था कि डीसी जनरेटर के भाग का नाम बताइए। ये डायग्राम है तो आप डायग्राम देखकर बता सकते हो कि इसके बीच में खांचे हैं। अब ये आपका डायग्राम है, ये आपके आर्मेचर कोर लेमिनेटेड कोर का डायग्राम है, तो इसका राइट आंसर आएगा क्या, डी। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्वेश्चन आपका ये तीनों क्वेश्चन लगातार पूछोगे, यदि मैं पूरे दिखाऊंगा आपको क्लियर करूंगा। अब इसमें है आपका क्वेश्चन है, एक मिनट, और क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है दोस्तों जनरेटर द्वारा किस ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। तो दोस्तों वो होता है आपका यांत्रिक ऊर्जा, यानी हम उसको यांत्रिक यानी घुमा के ही हम उससे वैद्युतिक ऊर्जा उत्पन्न कर सकते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा, डी। यानी अब तक हम जो क्वेश्चन हल करें लगभग सभी का आंसर क्या आ रहा है, डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, डीसी जनरेटर फील्ड का नाम क्या है, यानी आपका जो जनरेटर दिखाया गया जो इसमें ये फील्ड दर्शाई गई है इसका नाम क्या है। तो दोस्तों इसका आपका नाम है विभेदक यौगिक जनरेटर, यानी डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर, यानी इसका राइट आंसर क्या आएगा, इसका राइट आंसर आएगा दोस्तों आपका सी। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों आपका डीसी जनरेटर का द्विधात क्या है, यानी इसका द्विधात क्या है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आएगा फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम के अनुसार, यानी आपका ये द्विधात नियम है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्वेश्चन पूछा गया था आपका अगला क्वेश्चन, और हाँ दोस्तों इसका फ्लेमिंग का दाएँ, बाएँ हाथ का नियम आएगा, इसमें राइट आंसर आएगा फ्लेमिंग के बाएँ हाथ के नियम के अनुसार, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, डीसी मोटर के प्रकार के नाम दे, यानी आपका जो वार्निंग वाला डायग्राम है इसका नाम क्या है? तो दोस्तों ये आपका शॉर्ट शंट कंपाउंड मोटर, यानी आपके जनरेटर और मोटर में से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका क्वेश्चन पूछा गया था इस प्रकार, डीसी मोटर में ईएमएफ की गणना करने का सूत्र क्या है? तो दोस्तों इसमें इसकी ईएमएफ करने का सूत्र है ई बी बराबर फाई जेड एन बट्टा साठ और पी ए, यानी इसका राइट आंसर क्या आएगा? इसका राइट आंसर आएगा आपका सी, यानी इस प्रकार ये आप न्यूमेरिकल इसका हल कर सकते हो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, इसका क्वेश्चन देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या आया था। और अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों आपका, डीसी जनरेटर में उत्पन्न ईएमएफ की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों यही आपका वही सूत्र है, यानी इसमें विद्युत वाह बल ज्ञात करने का पूछा है। तो दोस्तों इसमें आपका आएगा जेड एन बटा साठ into phi P A into volt, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, यही डीसी जनरेटर से पूछा गया था, डीसी जनरेटर का नाम क्या है? तो बताओ दोस्तों इस जनरेटर का क्या नाम है, डायग्राम में दर्शाया गया वो। तो दोस्तों यह है आपका डिफरेंशियल लॉन्ग शंट कंपाउंड, यानी differential long shunt compound, right answer A. अगला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों इसी में डीसी जनरेटर में प्रेरित ईएमएफ की दिशा ज्ञात करने के लिए किस नियम का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों जनरेटर पूछ रहा है, तो जनरेटर में आएगा इसका आपका फ्लेमिंग के दाहिने हाथ के नियम के अनुसार, ठीक है। तो जनरेटर का दोस्तों ध्यान रखना, जनरेटर हमेशा दाहिने हाथ के नियम में आएगा, मोटर पूछे तो वो आएगा आपका बाएँ हाथ के नियम के अनुसार फ्लेमिंग के, ठीक है। तो इसमें एक में दो क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, क्वेश्चन आपका डीसी जनरेटर में तरंग वाइंडिंग की विशेषता क्या है? तो दोस्तों तरंग वाइंडिंग होती है उसकी विशेषता है कि कम धारा उच्च वोल्टेज प्राप्त करने के लिए हम तरंग वाइंडिंग का मतलब होता है वेव वाइंडिंग, ठीक है। यानी अधिक वोल्टेज और कम धारा प्राप्त करने के लिए हम वेव वाइंडिंग, वेव वाइंडिंग करते हैं। और लेफ्ट वाइंडिंग पूछे तो वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर अधिक, अधिक धारा व कम वोल्टेज प्राप्त करने के लिए हम लेफ्ट वाइंडिंग करते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका ये वार्निंग वाला पूछा था, जनरेटर में कम्यूटेटर संयोजन में प्रयुक्त प्रतिरोध तार के उद्देश्य क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर आएगा दिशा आसानी से पलटना, यानी दोस्तों इसका राइट आंसर आएगा आपका, इसमें ऑप्शन में मेरे हिसाब से नहीं दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है, तो इसका राइट आंसर आपका वही आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जिन बच्चों का आज एग्जाम था वो जरूर इसका एनालिसिस करो। ये नियम इंपॉर्टेंट वाली जो सीरीज है मैंने टेलीग्राम ग्रुप पर अवेलेबल कर रखी है, वहाँ से पूरे क्वेश्चन ले रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बच्चों ने यही स्क्रीनशॉट भेजे हैं। अगला क्वेश्चन है, आर्मेचर वार्निंग प्रतिरोध को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों वो होता है आपका केल्विन ब्रिज, तो राइट आंसर डी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, शॉर्ट और ओपन सर्किट के लिए आर्मेचर वार्निंग का परीक्षण करने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों वो होता है आपका बाह्य ग्राउल, यानी राइट आंसर सी। अगला क्वेश्चन था डीसी मोटर की गति नियंत्रण विधि का नाम क्या है? दोस्तों इसका नाम क्या आएगा? तो दोस्तों वो आएगी आपकी आर्मेचर डाइवर्टर विधि, यानी आर्मेचर डाइवर्टर विधि द्वारा हम इसको कंट्रोल करेंगे गति को। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका यह है कि डीसी फील्ड कोइल के लिए किस वाइंडिंग तार का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों वो आता आपका सुपर एनेमल्ड तांबे का तार, यानी इसका ए आंसर राइट होगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका पूछा गया था नीचे वाला ये क्वेश्चन, डीसी मोटर में आर्मेचर के घूमने की दिशा कौन सा नियम निर्धारित करता है? तो दोस्तों वो करता आपका फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम के अनुसार। अगला क्वेश्चन दोस्तों क्या आया था? अगला क्वेश्चन ये भी आया था आपका ये वार्निंग वाला, यानी किस प्रकार की आर्मेचर वार्निंग का चित्र चित्रण किया गया है? तो दोस्तों ये चित्र आपका डुप्लेक्स लेफ्ट वार्निंग, यानी ए इसका राइट आंसर आएगा। ठीक है, फिर ये आपके टेलीग्राम ग्रुप पे दिखाए गए हैं। अब ये क्वेश्चन भी आता, सामग्री प्रतीक का नाम बताइए। तो दोस्तों ये आपका टू वे स्विच है। ठीक है, तो ये हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर बच्चों ने भेजे हैं आज के लिए। तो काफ़ी बच्चों के फिर भी कमेंट आते, देखो इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस छः चौदह पर बच्चों ने ये भेजा था। ठीक है, तो यहाँ पर भी देखो दोस्तों काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे। ये ऊपर वाला क्वेश्चन आया था, इसमें अभी मैं हमने दिखा दी कि आपका सेपरेट एक्साइटर उत्तेजक जनरेटर, ये बता दिया जनरेटर द्वारा किस प्रकार की ऊर्जा किया जा रहा है। ये मेरे साथ मैंने पहले क्लियर कर दिया ये क्वेश्चन आपके। और आपका जो ये डीसी मोटर के भाग का नाम बताइए, तो दोस्तों ये है इसकी योक या बॉडी, और ये क्वेश्चन मैंने लगभग आपके सारे क्लियर कर दिए। दोस्तों ये था आज का पेपर। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर जरूर करो और अधिक से अधिक दोस्तों को शेयर करो, जिससे आगामी एग्जाम में उनको हेल्प मिले। इसी प्रकार आगामी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको हर क्लास का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अभी मैं कुछ देर बाद में एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और वर्कशॉप क्वेश्चन के क्वेश्चन और लेके आऊँगा, क्योंकि बच्चे अभी काफ़ी बच्चों ने अभी भेजा नहीं है। यहाँ पर काफ़ी हज़ारों बच्चे हैं जो जैसे टाइम मिलेंगे वो भेज देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर आप आके क्लियर कर सकते हो कि पेपर यहाँ से आ रहा है या नहीं आ रहा है, क्योंकि काफ़ी बच्चे हैं जो आपको एक सही राय देंगे। तो थैंक यू दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू.